दरबार भक्तों से भरा हुआ था। मंच पर बाबा अर्जी लगा रहे थे और तभी दरबार में आगमन हुआ एक व्यक्ति का। वो व्यक्ति थोड़ा नास्तिक प्रवृत्ति का था। वो चमत्कार, भगवान और भगवान की शक्तियों पर यकीन नहीं करता था। जब उस व्यक्ति ने मंच पर bageshwar dham महाराज की शक्तियों को देखा तो उसे यकीन नहीं हुआ। मंच पर महाराज कभी देवताओं और कभी भूतों से बात करते तो कभी बालाजी महाराज से अर्जी लगाते। महाराज भक्तों की समस्याएं पहले ही पर्चे पर लिख देते और भक्ति में गदगद हो सभी श्रद्धालु bageshwar dham महाराज का जयकारा लगाने लगते। महाराज जी के इन चमत्कारों को वो व्यक्ति दूर खड़ा देख रहा था। उस व्यक्ति को ये सब छलावा लगा। उसने bageshwar dham महाराज की शक्तियों को झूठ समझ लिया और महाराज के सामने आकर उनकी शक्तियों को चुनौती दे डाली। इसके बाद bageshwar dham महाराज ने वो किया जिसे देख उस व्यक्ति के होश उड़ गए। वो स्वयं बाबा का भक्त बन गया और पूरे दरबार में सन्नाटा पसर गया। तो आखिर वो व्यक्ति कौन था और क्या हुआ उस दिन bageshwar dham में, आज हम आपको बताएंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले जय bageshwar dham कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। बालाजी महाराज की कृपा आपके घर परिवार पर सदैव बनी रहेगी। वृन्दावन की सौ फीसदी असली श्री भक्तमल तुलसी माला राधा नाम के साथ पाएं कृष्ण संदेश, संपूर्ण भगवत गीता, ग्रहों से लेकर स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के निवारण के लिए आज ही धारण करें। बात नवंबर दो हज़ार बाईस की है, जब देश के एक प्रतिष्ठित न्यूज चैनल के एक पत्रकार bageshwar dham पहुंचे। उन्होंने बाबा की चमत्कारी शक्तियों के विषय में पहले से सुन रखा था। उन्होंने बाबा की कई सारी वीडियोस भी देखी थी और बाबा के प्रवचनों को भी सुना था, लेकिन वे इस बात पर यकीन नहीं कर पाते थे कि आखिर कोई किसी चमत्कारी और अदृश्य शक्ति से कैसे बात कर सकता है और कैसे कोई किसी के मन की बात को जानकर पर्चे पर लिख सकता है। अपने मन में इसी प्रकार के प्रश्नों को लेकर और अपने माइक के साथ वे दरबार में आए। मौका पाकर वे महाराज के सामने आए और उनको देखते ही सरकार उनके मन की बात को भांप गए। सरकार ने स्वयं पत्रकार महोदय को मंच के आगे बुलाया और उनसे पूछा कि क्या वे bageshwar dham की शक्तियों को मानते हैं, तो पत्रकार महोदय ने ये उत्तर दिया कि नहीं, वे इन शक्तियों को नहीं मानते। तभी महाराज ने पत्रकार से कहा कि वे अपनी मर्जी से दरबार से किसी को भी बुला लें, और इसके बाद वो हुआ जिसे देख सबकी आंखें फटी की फटी रह गईं।
bageshwar dham सरकार ने एक पर्चे पर सारी बातें लिख ली और उस पत्रकार से कहा कि वे दरबार से जिस किसी को भी बुलाएंगे, इस पर्चे पर लिखी बात उसी की होगी। सरकार की इन बातों ने पत्रकार को हैरान कर दिया। वे बड़ी देर तक दरबार में इधर उधर देखते रहे और उन्होंने दरबार से एक लड़के को बुलाया। वो लड़का बहुत प्रसन्न हुआ। वो सरकार के सामने मंच पर आकर बैठा और उन्हें प्रणाम किया। अगले ही क्षण महाराज ने अपने उस पर्चे को पढ़कर सुनाया और सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि उस पर्चे पर लिखी एक एक बात उसी लड़के से संबंधित थी। ये चमत्कार देख उस लड़के ने बाबा के आगे हाथ जोड़ लिए। पत्रकार भी बाबा की शक्तियों को मान गए और पूरा दरबार बाबा की जय जयकार से गूंज उठा। बाद में सरकार ने उस लड़के की समस्याओं के बारे में बताया और उनके निवारण का उपाय भी बताया। अपने इस प्रकार के चमत्कार से महाराज ने न सिर्फ उस पत्रकार को बल्कि उन सभी लोगों को चुप करा दिया जो भगवान की शक्तियों पर प्रश्न उठाते थे। इस अत्यंत चमत्कारी घटना से bageshwar dham सरकार ने ये सिद्ध किया कि भगवान और उनकी शक्तियां कोई कोरी कल्पना नहीं बल्कि सत्य हैं तथा उन पर साक्षात बालाजी महाराज की विशेष कृपा है। मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित bageshwar dham एक अत्यंत पवित्र हिंदू धार्मिक स्थल है। यहाँ पर भगवान श्री बालाजी का एक बड़ा ही चमत्कारी मंदिर स्थित है, जिसमें लोग अपनी समस्याओं के समाधान के लिए अर्जी लगाते हैं। कूपन के माध्यम से वहां के प्रसिद्ध बाबा श्री धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी उनकी अर्जी सुनते हैं तथा समाधान बताते हैं। दरबार में बाबा भक्तों की परेशानियों को स्वयं ही जान लेते हैं और उसे पर्चे पर लिखकर उसका समाधान बताते हैं। बाबा के इस चमत्कार को देखने और बालाजी महाराज के आशीर्वाद हेतु दूर दूर से भक्त bageshwar dham आते हैं। bageshwar dham भूत भवन महादेव एवं स्वयंभू श्री बालाजी सरकार की चमत्कारिक जागृत स्थली है। श्री बालाजी महाराज का ये मंदिर गांव गढ़ा, पोस्टगंज, जिला छतरपुर, मध्य प्रदेश में स्थित है। जनमानस के बीच ऐसी धारणा है कि ये मंदिर चंदेल राजवंशकालीन सिद्धपीठ है। श्री bageshwar dham के वर्तमान यूथ प्रमुख पूज्य महाराज श्री धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी ने श्री हनुमान जी के आदेश से समाज सेवा एवं सनातन धर्म के प्रचार का संकल्प लिया हुआ है।
शास्त्री जी जनमानस में bageshwar dham sarkar के नाम से विख्यात हैं तथा इनकी कथाएं टीवी के माध्यम से करोड़ों लोगों तक पहुंचती हैं। bageshwar dham sarkar उर्फ धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी ने हाल ही में तब सुर्खियां बटोरी जब नागपुर स्थित एक अंधविश्वास विरोधी संगठन ने उनकी चमत्कारी शक्तियों को चुनौती दी। छब्बीस वर्षीय bageshwar dham बाबा यानी श्री धीरेन्द्र शास्त्री किसी व्यक्ति द्वारा समस्या का उल्लेख किए बिना उनकी समस्या को समझ लेते हैं। वे अपने भक्तों की समस्याओं को एक पर्चे पर लिखकर उसका समाधान भी बताते हैं। विवाद शुरू होने के बाद से श्री धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी यानी bageshwar dham sarkar social media platform पर ट्रेंड कर रहे हैं और उनके वीडियोस भी ट्विटर पर खूब वायरल हो रहे हैं। न्यूज चैनल से लेकर अखबारों तक में बाबा छाए हुए हैं। विवाद अधिक बढ़ने पर बाबा ने पुनः अपने दरबार में कुछ पत्रकारों को आमंत्रित किया और एक बार फिर अपने उस पुराने चमत्कार को सबके सामने दोहराया। bageshwar dham sarkar हमेशा अपने साथ एक छोटी गदा लेकर चलते हैं। उनका कहना है कि इससे उन्हें हनुमान जी की शक्तियां मिलती रहती हैं। वो हनुमान जी की आराधना करने के लिए लोगों को प्रेरित भी करते हैं। तो आपको श्री bageshwar dham sarkar की ये चमत्कारी कहानी कैसी लगी, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक व शेयर कर चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।